अगर आपके बेटे की शादी हो चुकी है और आपके बेटे की जो पत्नी है वो महिलाओं के प्रति जो कानून बनाए गए हैं उन कानूनों का दुरुपयोग करते हुए वो आपके बेटे को और आप सभी को झूठे केसों में लपेटने की धमकियां दे रही है, तो या मैंने आप सभी के लिए एक वीडियो बनाया था जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी सुविधा के लिए दे दूंगी। इस वीडियो में मैंने आप सभी को एक बात बताई थी कि अगर आपका बेटा जिसकी शादी हो चुकी है वो, या जिसकी शादी नहीं हुई है, या परिवार का और कोई भी सदस्य जो आपकी बातों पर खरा नहीं उतर रहा है, यानी कि आपकी हर बात की अवहेलना करता है, अपनी मनमर्जी कर रहा है और आपको किसी न किसी और आपको ये पूरी आशंका है कि वो कभी ना कभी आपको किसी न किसी गड्ढे में ज़रूर गिराने के लिए तैयार है, हो सकता है कि किसी कोर्ट का कोई नोटिस या सम्मन आ जाए आपके विरुद्ध, तो ऐसी स्थिति में आप उस परिवार के सदस्य को बेदखल कर दिया करते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ इसी बेदखली होने के बाद किन-किन बातों का ध्यान रखना है बहुत ज़रूरी, वो मैं आपके साथ चर्चा करने वाली हूँ। मैं एडवोकेट मोहिनी मोना आप सभी का पुनः स्वागत करती हूँ और आप सभी देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Mohini Mona Advocate। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अब जैसा कि मेरे सभी सब्सक्राइबर्स, मेरे सभी व्यूअर्स देख रहे हैं इस वीडियो को और इस बात को बहुत बारीकी से समझने का प्रयास कर रहे हैं कि बेदखली आखिर कौन कर सकता है। देखिए, सबसे पहला प्रश्न, बेदखली कौन कर सकता है? ऐसा कोई भी व्यक्ति, उदाहरण के तौर पर जो कि मान लेते हैं अमूमन माता-पिता ही होते हैं, माता-पिता का अगर कोई भी बच्चा उस, उसकी बातें नहीं मान रहा है, उसकी हर बात का विरोध कर रहा है और कभी ना कभी माता-पिता को किसी ना किसी कोर्ट कचहरी में खड़ा करके परेशान करने की जो हालत है उसने परिवार में पैदा कर दी है, तो यहाँ पर ऐसे माता या पिता जिनके नाम पर जो भी अपनी वसीयत है या जो भी उनके नाम पर प्रॉपर्टी है, धन है या और कोई मकान है, या वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो या चाहे वो इमूवेबल प्रॉपर्टी ही क्यों ना हो, इसी तरह से आप माता-पिता को ये भी डर है कि वो परिवार का व्यक्ति, चाहे वो आपका बेटा हो, चाहे बहू हो या चाहे वो आपकी बेटी ही क्यों ना हो, आपको कानूनी पचड़ों में फंसा करके खड़ा कर देगी। ये ऐसी आपको बहुत स्ट्रॉन्ग डाउट है, आपको बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं ना ठोस ये संभावना प्रतीत हो रही है, तो आप अपने उस परिवार के सदस्य को बेदखल कर दिया करते हैं। लेकिन इस बेदखल करने के बाद, जो कि आपने अक्सर देखा होगा कि अगर आपके बेटे की शादी हो चुकी है और आपके बेटे की जो पत्नी है वो महिलाओं के प्रति जो एक्ट्स बनाए गए हैं, जो कानून बनाए गए हैं, उन कानूनों का दुरुपयोग करते हुए वो आपके बेटे को और आप सभी को झूठे केसों में लपेटने की धमकियां दे रही है, तो यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग आपकी इंटेंशन हो जाती है। आप पहले से मान लेते हैं कि अब ये झूठे केस करने वाली है और आप वहाँ पर अपने उस बेटे और बहू को बेदखल कर दिया करते हैं। अब इस बेदखल करने के बाद आपको किन-किन चीज़ों का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है। सबसे पहला, जिस भी परिवार के सदस्य को आपने अपने परिवार से, अपनी संपत्ति से बेदखल कर दिया है, उस व्यक्ति का घर का पता किसी भी हालत में अब आपका पता नहीं होना चाहिए। मान लेते हैं कि आप मकान नंबर 10 गली नंबर 1 द्वारका में रहते हैं, तो आपके उस बेटे और बहू का जो घर का पता है वो सेम नहीं होना चाहिए, बल्कि अब आपके उस व्यक्ति को जिसको आपने बेदखल किया है उसका घर का पता अलग हो जाना चाहिए। और यहाँ पर भी आपको कुछ बातें ध्यान रखनी है कि जैसे ही आपने जिस व्यक्ति को अपने घर से बेदखल कर दिया है उसके नाम का अगर कोई भी कागज़, कोई भी लेटर आपके घर में आता है तो आपने किसी भी हालत में वो रिसीव नहीं करना है, बल्कि आपने ये कहना है कि वो व्यक्ति जिसका वो नाम ले रहे हैं अब इस पते पर नहीं रहते। ध्यान रहे कि आपको उस व्यक्ति का लेटर किसी भी हालत में नहीं लेना है जिसको आपने इस घर से बेदखल कर दिया है, जिस घर में आप रहते हैं। इसी तरह से आपने जिस व्यक्ति को बेदखल किया है वो कहीं ना कहीं अलग जगह का पता बताएगा कि बेदखल होने के बाद अब वो यहाँ रहता है। तो यहाँ पर भी एक बात बहुत ध्यान रखने वाली है कि वो पता ऐसा होना चाहिए जहाँ का पता बेदखल किया हुआ व्यक्ति दे रहा है। अगर उस व्यक्ति का कोई भी लेटर वहाँ पर आता है तो वो किसी भी हालत में ऐसे वापस ना हो जाए कि ये व्यक्ति तो अब यहाँ नहीं रहता, तब भी आपको परेशानी आ सकती है। तो ये कुछ बातें हैं जिनका आपने विशेषकर ध्यान रखना है। और इसी तरह से अगर आप माता या पिता हैं और आप कोई कंप्लेंट उस व्यक्ति के संदर्भ में दे रहे हैं, जिस बेटे को आप बेदखल कर चुके हैं और उसकी पत्नी के खिलाफ अगर आप कोई भी एप्लीकेशन दे रहे हैं तो आप जो अपना पता दिखा रहे हैं, अपने बेटे का पता आपको वही दिखाना होगा जहां आप नई जगह बता रहे हैं। भूल कर पे ये गलती ना कीजिएगा कि आप एक ही पता अपने बेटे का भी दिखा दें। इसी तरह से अगर आपका बेटा जो अलग पता बता रहा है, अगर वो कोई भी कंप्लेंट कर रहा है अपनी पत्नी के खिलाफ, तो वो किसी भी हालत में उस माता-पिता के घर का पता कभी भी नहीं देगा, बल्कि वो अपने पते में उस जगह का पता देगा जो बेदखल होने के बाद उसने नया पता दिया है। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरे आज के इस वीडियो के माध्यम से भली भांति ये बात पता चल गई होगी कि अगर आप अपने बच्चे को बेदखल करते हैं तो उस बेदखल करने के बाद आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है और वो व्यक्ति जिसको आप बेदखल कर रहे हैं उसको किन-किन बातों का ज़रूर ध्यान रखना है। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.